Hello friends, स्वागत है आपको हमें इस चैनल में आज मैं आपको पता हमगा कि टैली यार्पिनाई में सेल लेटन यानि क्रेटि नोट कैसे करते हैं और उसके एंट्री कैसे पास करते हैं उसका कैसे लिजबनाते हैं और उसको कहाँ पर देखते हैं तो चलिए आज वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं कि सेल लेटन यानि क्रेटि नोट की हम कैसे एंट्री करते हैं यानि कोई हमारा माल अगर खराब है तो हमें उसकी एंट्री हम कैसे पास करते हैं टैली में तो आईए चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आपको F11 प्रेस करना है, इसके बाद आपको accounting features में जाना है, इसके बाद आपको यह option है, use debit and credit note, इस पर आपको yes करना है, yes करने के बाद आपको नीचे वाला जो option है record credit note in invoice mode, इसको भी yes कर देना है, और तीसर वाले option को आप no कर सकते हैं, कि अगले chapter में आपको debit note ब कर देगा, इसके बाद आपको back आना है, gateway of tally में आना है, इसके बाद आपको account info, laser create, यहाँ पर आपको बनाना है, sale return के नाम से, sale return, double enter करेंगे, फिर यहाँ पर list खुल जाएगी, यहाँ पर आपको sales account में डालना है, sale और sale return दौनों sales account का हिस्सा है, तो आपको इसमें डालना है, इसको फिर आप simply save कर देगा, अब आपको क्या करना है, अब आपको back करके accounting voucher में जाना है, accounting voucher में जाने के बाद आपको इसमें control F8 प्रेस करना है, control F8 प्रेस करेंगे, तो यहाँ पर credit note आपका लिखा आ जाएगा, यानि कि आपका यह credit note voucher खुल गया, अब आपका हो सकता है, इस तरीके से आपका I2 of Y में, तो आप क्या करेंगे, तो आपको control when वाला V दबाना है, इसके बाद आपका इस तरीके से name of item वाला box खुल जाएगा, इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको दिखा रहा होगा original invoice number, यहाँ पर आपको वो number, bill number डालना है, जो आपका sale return का number आपने डाला होगा, तो उसको देखने के लिए आपको पहले display day book में जाना होगा, display में जाएंगे, day book में जाएंगे, और यहाँ पर हमने जो sale करी होगी, जैसे हमने e2z से करी है, राज से करी है, तो हमें जिसको return करना है, जिसका हमार return आया हुआ है, उसको हमें enter करेंगे, अब यहाँ पर देखे, इसका reference आपका आ रहा है, 22, तो 22 में हमने sr को ले रखा है दो पीस, तो हमें इसमें से एक पीस खराब है, तो इसको अब हम इसकी entry कर लेंगे, तो 22 आपको डालना है, यहाँ पर आपको control effect प्रेस करना है, इसके बाद original invoice number में आप 22 डालेंगे, तिक है, अब जैसी आप enter करेंगे, date अपने आप आप आए जाएगी, automatic आपकी, उस date को आपको return करना है, इसके बाद आपको वही party लेना है, जिसको आपको जिससे आपका return आया हुआ है, बस इसको आपने sale किया था, वो आपको बापिस करेंगा, तो उसकी हम एंट्री पास कर रहे है, यहाँ ले लेंगे राज, राज लेने के बाद आपको यहाँ पर दो option कि अब जो आपने sale किया होता, उसी को आपको बापिस आपका आएगा, यह निए कि आप दूसरा piece ले ले, अब जैसे हमारे answer का हमने sale किया था, उसमें दो piece sale करेंगे, मैंने आपको अभी display debug में दिखाया, तो उसमें से एक piece खराब है, suppose करिए, तो उसके हमें entry करना होगी, यहाँ पर quantity में हम one piece डालेंगे, देन उसके बाद जो rate आ रहा है, automatic आ जाएगा, और इसको आप कर देगा, simply save, यह आपका return हो गया, अब आपको क्या करना है, आप इसको देखने के लिए आपको जाना है, एक तो डिस्प्ले में जाएंगे, और डे बुक में जाएंगे, अब यहाँ देखेगा, यहाँ पर आपका आरा राज से sale return, यह देखेगा, यह आरा आपका credit note की entry, पास हो चुकी हमारी, और एक जगे हम देखते हैं, आपकी profit and loss account है, यहाँ पर जब आप जाएंगे, alt एप बन प्रेस करेंगे, तो यह देखे, sale return आपका minus में जाएगा, य आपका stock पर फरक पड़ेगा, sale return से आपके पास समान बढ़ जाएगा, अब देखे, हमारे पहले 19 piece थे, 19 piece थे, अभी 20 हो चुकी, एक piece हमारा इसमें आ गया, क्योंकि आपको से गहाक जो आपके होंगे, seller party होंगी, वो आपको बापिस कर जाएंगे, तो आपके पास stock पढ़ note की हमने entry कैसे पास करते हैं, तो अगले वीडियो को जरूद दिखेगा, अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देख पाई हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, आप मेरे चैनल पर जाईए, पहले से subscribe कर लिजिए, बेल आइकान को दबा लिजिए, जिससे मेरे new update आपके सामन आपको मिलते जाएंगे, आप जैसे जैसे chapter खोली है, उसके आप अपने practical करते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे, तो आप एक successful accountant बन पाएंगे फिर, अगर आपने वो सारे follow का लिए, और अच्छी तरगे से आउनकी training ले लिए, मला practically तो और पर, मला आपको practice भी करन इस बात का आपको नहान रखना है, तो चलिए मिलते हैं अगले video में, thanks for watching.